एक सवाल जो आप सबके मन में भी ज़रूर होगा और वो ये है कि आजकल हमारी बॉलीवुड की फिल्में चल क्यों नहीं रही हैं? क्या अचानक से कमी आ गई है? क्या बॉलीवुड में जो क्रिएटिविटी की धारा है वो सूख गई है?
बॉलीवुड की या बॉलीवुड ही कहना है क्योंकि बहुत और हमारे रीजनल सिनेमा तो बहुत चल रहा है और कई बार लोग ये कह रहे हैं कि भाई शायद एक इंट्रोस्पेक्शन की, एक आत्ममंथन की आवश्यकता है फिल्म बनाने वालों के सामने, चुनौतियां क्या हैं। मैंने पहले भी इस बात को कई बार कहा है कि जब शुरू में जब फिल्में बनना शुरू हुई थी तो उनके पास एक एडवांटेज था। वो एडवांटेज था कि उनको कहानियां कहां से मिल रही थी, उनको बहुत ऑथेंटिक स्टोरीज मिल रही थी। वो ऑथेंटिक स्टोरीज कहां से आ रही थी? Where was, where were those stories coming from? वो या तो साहित्य से आ रही थी, प्रेमचंद जैसे लो-, लोगों की, प्रेमचंद जी जैसे लोगों की कहानियां थी, शरद चंद्र जी थी, चट्टोपाध्याय की कहानियां थी, रवींद्रनाथ टैगोर की कहानियां थी, या मिथोलॉजिकल स्टोरीज थी, वो भी हमारे सामने आ रही थी। तो कहीं ना कहीं हमारी संस्कृति से, हमारी जड़ों से जुड़ी हुई कहानियां आपके सामने रॉ मटेरियल के रूप में उपलब्ध थी। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता चला गया, कहीं फिल्म इंडस्ट्री एक तरह से सेल्फ कॉन्ग्रेचुलेटरी हो गई, एक तरह से जिसे कहते हैं कि, अ, आत्मश्लाघा, एक कहीं एक बबल में बन गया उसी, क्योंकि जब तक आप जड़ों में नहीं से जुड़े होंगे तो आपकी कहानियों में वो सत्य परिलक्षित नहीं होगा जो आम आदमी का सत्य है। फिल्में कौन बना रहा था? फिल्म में वही लोग बना रहे थे जो बंबई में ही पैदा हुए हैं, वहीं पढ़े हैं। मेरी तो बातचीत भी हुई है कई फिल्मकारों से जिन्होंने कहा कि भाई हमने अपने जीवन में किसान नहीं देखा है, लेकिन किसान को दिखाया जरूर है, देखा नहीं है। तो वो किसान फैंसी ड्रेस शो का किसान तो हो सकता है, लेकिन जमीन से उगा हुआ किसान नहीं था। और ऐसा होता रहा धीरे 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 एक दूरी, और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं बॉलीवुड जो है वो जड़ों से कट गया। जड़ों से कटे पेड़ नहीं होते, वो गुब्बारे होते। जड़ों से कटे पेड़ नहीं होते, वो गुब्बारे होते हैं। हवा भरकर फूल कर कुप्पा, पर यथार्थ की पिन और रबड़ चिथड़ा चिथड़ा।
पेड़ होने के लिए बीज का होना जरूरी है, उर्वर धरती आवश्यक है, वर्षा आवश्यक है। गुब्बारे हवाओं से तितर-बितर हो जाते हैं, पेड़ साधना है, गुब्बारे कामना। पेड़ साधना है, गुब्बारे गुब्बारे कामना। पेड़ों को ठहरना आता है, टिकना आता है, धागे धागे से उंगली में बंधकर रहना नहीं आता। उगना है जीवित जड़ों के साथ। तो बॉलीवुड को जीवित जड़ों के साथ उगना होगा, उन्हें रीडिस्कवर करना होगा कि उनकी जड़ें हैं कहां, और उसके लिए I I think it's very important that there there is an introspection phase which happens there. और मैं मानता हूं कि बॉलीवुड में इतने अच्छे सोचने वाले लोग हैं, जब वो साथ में बैठेंगे तो इसका समाधान जरूर निकालेंगे। वो एक विक्टिम जो माइंडसेट है उससे निकलना होगा कि कोई हमारा नुकसान करने के लिए कुछ कर रहा है। देखिए, बार-बार अगर ये आपको संकेत आते हैं तो आप उसको फ्रिंज एलिमेंट कह के दरकिनार बार-बार नहीं कर सकते। आज जो, जो भी मंच थे, जितने भी मंच हैं, उनका लोकतांत्रिकरण हो गया। पहले जो वॉइसेस थी वो बहुत क्यूरेटेड वॉइसेस थी, कुछ ही लोगों के हाथ में माइक थे। आज कोई भी व्यक्ति अपनी बात कह सकता है, यहां पर बैठकर कोई भी अपनी, अपना एक चैनल शुरू कर सकता है। और ये जो डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ प्लेटफॉर्म्स हुआ है, उसके साथ बहुत से लोगों को असहजता है। यहीं पर असहजता नहीं है बॉलीवुड में, हर जगह आपको लगता है कि कोई मेरे खिलाफ कुछ कर रहा है। सच ये है कि जो ये तकनीकी का युग है, ये जो कनेक्टेड वर्ल्ड है, human civilization has never seen a world like this before. हमारे पास कोई एग्जाम्पल नहीं है फॉलो करने के लिए कि क्या होता है जब इतना सारा कनेक्शन पॉसिबल है कि मैं यहां पर जो अभी देख रहा हूं, बोल रहा हूं, वो रियल टाइम में अमेरिका में भी देखा और बोला जा रहा है। कब हमने ऐसा युग देखा था? सो इस युग में क्रिटिसिज्म को समझना, विरोधाभासों को समझना और उससे सीखना और लगातार इवॉल्व होना बहुत ज़रूरी है। और हमारी फिल्मों को भी लगातार इवॉल्व होने की आवश्यकता है। प्रतिभाओं की कमी नहीं है, सोच की कमी नहीं है, बस एक माइंडसेट से निकलने की आवश्यकता है। और मुझे लगता है कि वो प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और हम आगे उज्जवल भविष्य देखेंगे।